हेलो इस्टुडेंट्स आप क्लास फर्ष बोल्मोनिक और लब यू कैसे हैं आप सो फाइन वेरे गोई पेटा आपके चैप्टर इसके बाद नेक्स चैप्टर आपका एक पोएम है है ना पेज नंबर सेवेंटीफाइप पर आप सबने पोएम पढ़ ली है पोएम के एक्टिविटी कर ली है तो आप हम क्या करेंगे आज ड्राइंग हो गई चैप्टर किसके बाद लोग क्या करते हैं हाड़ वर्स मोट करते हैं रीड करने के बाद चैप्टर इया पोएम को रीड करने के बाद लोग हाड़ वर्स मोट करते हैं हमने भी आपको लेके लिए hard words note किये है, इन hard words को आप लेक लीजिए, 1st है, 1st hard word क्या note किया है, silver, 2nd है ear rings, 3rd है smooth, 4th honey, 5th bunny, 6th है graceful, 7th है yummy, 8th है stories, 9th है bomb, 10th है wife, यह hard words है, इनको आप repeat जरूर कर लीजिएगा, किखे, कम से कम, 1 time, 2 time, repeat करोगे और इची बात है, आपको word bang boost करेगा, spelling clear होगी, hard words लिखने के बाद हम लोग क्या करते हैं, बताईए, hard words लिखने के बाद हम लोग word meanings पटने हैं, तो हम लोग आप पढ़ेंगे word meanings, आपकी page number 75 पर देखे, नीचे word meanings लिखी हुई है, अम लोग पढ़ रहे हैं, और इसको आप अपनी copy पर सी तरह note कर लीजिएगा, first word meaning आपकी क्या है, ear rings, क्या है, ear rings, आपनी देखा होगा, दादी, ममी को अपने कानों में कुछ पहन के रखती हैं, उसी को बोलते हैं, ear rings, अब इसकी English to English word meaning क्या होगी, a piece of jewelry that you were in your ears, एक jewelry का piece, जो आपने कानों में बहनते हो, या लोग अपने कानों में बहनते हैं, उसे क्या बोलते हैं, ear rings बोलते हैं, second है, bunny, bunny क्या होता है, खर्गोस, a rabbit, English to English क्या बोलेंगे, a rabbit, third है, halwa, halwa सभी को पसंद होता है, आप सब जानते हो, halwa क्या है, लेकिन English to English word meaning में क्या लिखोगे, an Indian dish, क्या लिखोगे, an Indian sweet, डिस नहीं लिखेंगे, sweet लिखेंगे, क्या लिखेंगे, sweet लिखेंगे, ठीक, third, fourth है, yummy, बोलते हो न, जो कोई जी आपको बहुत टेश्टी रखती है, आप बहुत यम्मी है, यम्मी means tasty, yummy means tasty, next है, graceful, जब आपको कोई बहुत attractive लगता है, बहुत अच्छा लगता है, तो आप क्या बोलते हो, he is very, he is very graceful, ऐसे करके बोलोगे न, तो graceful means क्या होता है, जो बहुत अच्छे से चले, बोलते हो, graceful means होता है, to move beauty fully, जो सुन्दर्था से चले, इसको क्या बोलेंगे, graceful बोलेंगे, अब आप अपना page 10 का लीजे, page number 766, और आपकी this course book का, last phrase है, let's try one, read the poem aloud twice, poem को तेज से बोल करके, दो बार पढ़ना है, first loudly पहली बार तेज तेज बोल के पढ़ने है, then softly और फिर आराम से पढ़ने है, ठीक है, तो आपकी first let's try ये है, जो आपकी पुद से करनी है, उसका video में send करना है, okay, let's try two में आएंगे, thinking about the poem, poem आपने पढ़ी, उसी के बारे में समझ करके, आपको आगे answer देने है, the little girl joy has written many things about her nani, little girl joy है, जिसने इस poem को लिखाया, उसने अपने नानी के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई है, think about the poem, poem के बारे में सोचिए and fill in the blanks, और blanks को फिल करिए, nani's silver earrings are as white as, nani's silver earrings सफेद हैं, कितने सफेद हैं, जैसे की, जैसे की, क्या बताया था मैंने poem में, where you love, सब को answer पताई, milk, nani's clothes are as smooth as, nani's clothes कितने स्मूथ हैं, as silk, जैसे की, silk, nani's voice is as sweet as, nani's की voice कितनी मीठी हैं, जैसे, honey, फिर, nani's hairs are as soft as, कितने सफ्ट है nani की hair, जैसे, bunny, यानि की, rabbit, nani's halwa is as yummy as her, nani का लोग, नहीं मीठा है, नहीं टेस्टी, जैसे, उनका प्यार, इसी तरह आगे का भी आप, बेड़ कर लिजेगा, अब आते हैं, rhyming words, तो सबसे अगला है, rhyming words, rhyming words, क्या होते हैं, जैसे, rhyming words की रिश्मीचन दे लिजे, the two words in each pair, the two words in each pair, sound similar, जहां, पेर से, दो words की sound similar को, spelling से मत्तब में, sound similar को, ऐसे words, they are called rhyming words, ऐसे words को क्या करते हैं, rhyming words, क्या करते हैं, rhyming words, once again, the two words in each pair, sound similar, they are called rhyming words, okay, तो, now read these pair of words, नीचे पुछ आपको दिखिए, तुछे pair of words दिये हैं, milk का क्या है, silk, honey का क्या है, बनी, इसी पर बेज़ आपके, let's try में, two words आपको दिये हैं, first word है आपका love, और second है आपका hill, love का भी आपको rhyming word लिखना है, hill का भी आपको rhyming word लिखना है, इस तरह से आपकी exercise इस poem की complete होती है, आप activity भी जिन बच्चों नहीं की है, complete करके फेज़े, poem का video बना के फेज़िए, और सारी exercise पिछले chapters के सारा सले बस अच्छे से तयार करके, अच्छे से आप अपना exam objective कीजिए, इसके बाद आपका reviewiser work होगा exam के लिए, reviewiser work के अरपको learn कर लिए, ओके, thank you, bye bye, have a nice day,